इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही यूनिक, टेस्टी और मार्केट स्टाइल रेसिपी लेके आई हूँ, जो मार्केट में मिलती है ना वैसे वाली, और जो टेस्ट भी बिल्कुल मार्केट जैसा है। इन रेसिपी को आप घर पे बहुत ही कम प्राइस में बना सकते हैं, वो भी मार्केट जैसा टेस्ट। तो सबसे पहले मैंने पानी बॉयल कर लिया है और ये मैंने कॉर्न लिए थे, फ्रीज़र में रख दिए हैं। जब भी हम मार्केट से लाते हैं इनको फ्रीज़र में रख देते हैं तो ये काफ़ी टाइम तक चल जाते हैं। तो ये अच्छे से बॉयल हो गए हैं, आप देख ही सकते हैं कितने फूले फूले हो गए हैं और एकदम सॉफ्ट भी हो गए हैं। अब हम इनका पानी निकाल लेंगे और थोड़ी देर हम एक छन्नी में इसको रख देंगे जिससे कि इसका पानी अच्छे से निकल जाए। तो पूरी तरीके से इसका पानी निकाल लेना है हमें। पानी निकालने के बाद एक बाउल में हम इनको डाल देंगे। तो हमें कुछ भी ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है और ये हेल्दी रेसिपी है। तो इसमें सबसे पहले हमने बटर डाल दिया है और जो नमक होता है ना, काला नमक, वो हमने इसमें ऐड कर दिया है। उसके बाद जो नॉर्मल नमक होता है वो भी हमने इसमें ऐड कर दिया है। और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा अमचूर पाउडर, चाट मसाला और जीरा पाउडर, ये तीनों चीज़ हम इसमें ऐड करेंगे। और थोड़ी सी लाल मिर्च भी ऐड कर दें। तो मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ऐड की है जिससे कि इसमें थोड़ा सा कलर आ जाए। अगर नॉर्मल करोगे तो, अगर आप तीखा खाते हो तो नॉर्मल भी कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि ये गर्मा गर्म है ना तो बटर अच्छे से पिघल जाएगा। अगर ठंडा हो गया आपके कॉर्न तो आप थोड़ा सा एक पैन में बटर को गर्म कर लें और उसमें कॉर्न डाल के मिक्स कर लें। उसके बाद उसके ऊपर आप ये सारे मसाले ऐड कर दें। तो बस हमारी जो रेसिपी है कॉर्न की, कॉर्न चाट रेडी हो गया है जो मार्केट में मिलता है ना, और ये बहुत ही हेल्दी होता है और टेस्टी भी होता है। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ना। तो कभी आपको हल्का फुल्का या हेल्दी खाने का मन करे तो आप इस तरीके की कॉर्न चाट बना सकते हैं। ये रेसिपी बच्चों को तो बहुत ही पसंद आती है और आप इस तरीके से बनाएंगे ना तो बच्चे देखना मांग मांग कर खाएंगे। तो ये मैंने मलाई ली है, दो कटोरी मलाई ली है और इसमें एक कटोरी चीनी ऐड कर दी है और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जो घर की हुई बची हुई मलाई होती है ना वो हमने ली है। तो इसी तरीके से आप मिक्स कर दें जिससे कि इसमें चीनी अच्छे से मिक्स हो जाए। मिक्स करने के बाद हम इसमें मैदा डालेंगे। आप चाहें तो और हेल्दी बनाना तो आप इसकी जगह आटा भी डाल सकते हैं। तो मैंने डेढ़ कटोरी मैदा लिया है और इसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सबसे पहले ये आप सारे इंग्रेडिएंट्स डाल दें, इसको अच्छे से मिक्स कर लें। अब हम इसमें बेकिंग सोडा डालेंगे और थोड़ा सा वनीला एसेंस डालेंगे, दो से तीन बूंदें वनीला एसेंस की डालेंगे। और इसके बाद हम इसमें कोको पाउडर भी डालेंगे। तो अभी हम इसको मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें कोको पाउडर डालेंगे। कोको चॉकलेटी हो जाएगा ना तो बच्चों को तो बहुत पसंद आएगा और बड़ों को भी बहुत पसंद आएगा। तो थोड़ा सा जैसे बैटर, केक का बैटर होता है ना, उस तरीके से आप बना लें। तो थोड़ा थोड़ा पानी भी ऐड कर लें इसमें।
तो आप देख ही सकते हैं कितना अच्छे से स्मूथ बैटर तैयार हो गया है। अब हम इसमें कोको पाउडर डालेंगे। तो कोको पाउडर आप अपने अकॉर्डिंग डालें, कम या ज़्यादा भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा चॉकलेटी चाहिए तो आप ज़्यादा डाल दें, अगर थोड़ा सा कम चॉकलेटी चाहिए तो आप इसमें कम भी डाल सकते हैं। और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए अब लग रहा है ना चॉकलेट वाला केक। तो एक ही साइड इसी तरीके से स्मूथ तरीके से आप इसको मिक्स कर लें। तो हमारा बैटर बिल्कुल तैयार हो गया है। अब हम इसके लिए जो केक वाली जो टिन होती है वो तैयार कर लेंगे। तो उसमें हमने ऑयल लगा लिया है। ऑयल लगाने के बाद हम मैदे को स्प्रिंकल कर लेंगे चारों तरफ से अच्छे से, जिससे कि मैदा चारों तरफ अच्छे से चिपक जाए। और उसके बाद हम इसमें बैटर डालेंगे। तो ये हम कुकर में बनाएंगे। तो कुकर में हमें कुछ भी नहीं करना है, सिंपल सा ही, मतलब कुकर को पहले से हमने प्री हीट करके रख दिया है। दो से पाँच मिनट के लिए, दो मिनट के लिए, मतलब दो मिनट पहले ही आप इसको प्री हीट कर लें कुकर को। अब हम इसमें बैटर डाल देंगे। तो हमने बैटर डाल दिया है और इसको तीन से चार बार थोड़ा सा टैप कर लें इसको, ये इस तरीके से। इसमें जो भी एयर होती है वो सारी निकल जाती है। और इसके बाद हमने कुकर को पहले ही प्री हीट कर लिया था। अब हम इसको कुकर में रख देंगे। तो ऐसे वाला आप टिन लें जो कुकर में फिट आ जाए आराम से। तो हमें कुकर के अंदर कुछ भी नहीं डालना है, बस ऐसे ही टिन को रख देना है और फ्लेम को हमें स्लो ही रखना है। तो दोस्तों आपके पास अवन नहीं तो है तो आप इस तरीके से भी केक को बना सकते हैं, बिल्कुल अवन जैसे ही बन जाता है। और लिड को आप इस तरीके से बंद कर दें और इसकी जो बिसल है वो निकाल लें और इसको पूरा बंद कर दें अंदर डाल के, जैसे हम पूरे लिड बंद करते हैं ना उसी तरीके से बंद कर दें। और स्लो फ्लेम पर आप इसको पकने दें। पकने के बाद आप देख ही सकते हैं जो हमारा केक है वो इतना टेस्टी, इतना फ्लफ़ी बन गया है। और आप देखेंगे कि बिल्कुल चाकू से आप चेक भी कर सकते हैं, अगर नहीं चिपक रहा तो इसका मतलब हमारा केक तैयार है। तो अच्छा सा केक बन गया है, लेकिन अब भी इसमें ट्विस्ट बाकी है। तो ये मैंने बटर लिया है, बटर को हम पिघलने देंगे। पिघलने के बाद हमने जो कंपाउंड चॉकलेट होती है ना, डार्क कंपाउंड चॉकलेट, तो वो हमने ले ली है, तो वो इस तरीके से डाल देंगे। डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे जिससे कि ये अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो दूध को हमें ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा ही डालना है। तो दूध डालने के बाद आप इसको हिलाते रहें, आपकी चॉकलेट आराम से मेल्ट हो जाएगी। तो ये देखिए कितने अच्छे से मेल्ट भी हो गई है। अभी तो सारी मेल्ट नहीं हुई, लेकिन धीरे-धीरे स्लो मीडियम फ्लेम पर हमें इसको पकाना है और धीरे-धीरे आप इसको हिलाते रहें जिससे कि आपकी चॉकलेट मेल्ट हो जाएगी। मेल्ट होने के बाद जो हमारी गनाश है वो एकदम गाढ़ी हो जाएगी। देख कितनी अच्छी हो गई ना गाढ़ी, और इतनी टेस्टी भी दिख रही है। तो इसी तरीके से आप गनाश बना लें।
तो अब हमारी गनाश भी तैयार है। अब हम केक निकाल लेंगे। बस एक प्लेट में आप इस तरीके से उल्टा केक डाल दें, वो आराम से निकल जाएगा। तो ये देखिए हमारा केक भी निकल गया। अब हम इसको सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद हम इसको थोड़ा सा ऊपर से लेयर कट कर लेंगे, जिससे कि जो अब हम गनाश डालेंगे ना वो अंदर तक जा सके। तो बस हमें पतली सी ही लेयर कट करनी है और इसके बाद हम इसमें गनाश डालेंगे। तो इसी तरीके से कट कर लें, बस थोड़ा सा ही निकाल लें और जो हमने गनाश बनाया था वो आप डाल लें तो आपका जो केक है वो एकदम चॉकलेटी जैसे मार्केट में ब्राउनी आती है ना, वैसी टाइप का आपका केक बन जाएगा। ये बच्चे देखना एक ही दिन में ख़त्म कर देंगे और मतलब फटाफट ख़त्म कर देंगे और आपको भी बहुत पसंद आएगा। तो ये बड़ों को भी बहुत पसंद आता है। तो अगर कोई गेस्ट आ रहे हैं तो आप इस तरीके से बना के रख सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही यम्मी लगता है। मेयोनीज़ तो आप मार्केट से बहुत लाते होंगे, लेकिन आप एक बार घर में बनाएँ, वो भी टेस्टी और हेल्दी मेयोनीज़। घर बाहर की जो होती है ना, बहुत ऑयल होता है, ये नुकसान भी करती हैं। तो ये मैंने काजू को भिगो के रख दिए थे। भिगोने के बाद मैंने मिक्सी के जार में पीस लिया, थोड़ा सा दूध ऐड करके इस तरीके से पीस लिया है। अब हम इसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स डालेंगे, जैसे मैंने पनीर डाल दिया है और थोड़ा सा हम इसमें जो ऑरिगेनो होता है ना, वो हमने इसमें डाल दिया है। या आपके पास पिज़्ज़ा मिक्स है, ऑरिगेनो कुछ भी डाल सकते हैं। चिली फ्लेक्स डाल दिया है और इसके बाद हम इसमें नमक ऐड करेंगे और लिड को बंद कर देंगे और थोड़ा सा हम सिरका डालेंगे और लिड को बंद, सिरके डालने से यह थोड़े टाइम ये चल जाती है। तो लिड को बंद करेंगे। देखिए हमारी मेयोनी बिल्कुल तैयार है। आप घर पे ही झटपट मेयोनी बना सकते हैं, हेल्दी और वो भी बहुत ही टेस्टी। तो दोस्तों आज की वीडियो हमारी कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।